Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एडमिट कार्ड अपडेट के बारे में, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर जारी किया गया है। आपका जो एडमिट कार्ड है ये फ्रेंड्स आपके राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड में कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट जो कि ग्रेजुएशन लेवल का है उसका फ्रेंड्स एडमिट कार्ड आपका यहाँ पर जारी कर दिया गया है। कैसे आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं इसके बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का जो लिंक है वो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Jobrasta डॉट कॉम पर, जहां पर जाकर आप अपने एडमिट कार्ड की डाउनलोड प्रोसेस को चेक कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको फ्रेंड्स ये लिंक मिल जाएगा, आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फ्रेंड्स आप RSMSSB की वेबसाइट जो कि स्टेट रिक्रूटमेंट पोर्टल है यहाँ पर आएंगे तो आपको गेट एडमिट कार्ड का एक लिंक मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। सबसे स्टार्टिंग में ही आपको common eligibility test graduate level का आपको लिंक मिल जाता है, आप यहां पर क्लिक कर सकते हैं। अब आपको प्री एग्जाम यहां पर सेलेक्ट करना है, आपका एप्लीकेशन नंबर और आपको डेट ऑफ बर्थ देनी है और इस कैप्चा कोड को फिल करने के बाद आप गेट एडमिट कार्ड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर देखिए आपका जो एडमिट कार्ड है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको आपका रोल नंबर, आपका आवेदन आईडी मिल जाएगा। साथ में फ्रेंड्स आपको नाम, फादर नेम, आपका फ्रेंड्स जो यहाँ पर एड्रेस है वो आपको देखने को मिल जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है जो आपका रिटन एग्जाम है, सब्जेक्ट पेपर है, वो 7 जनवरी 2023 को होगा और इसके लिए फ्रेंड्स आपको अलग अलग एग्जाम डेट दी गई है। 7 जनवरी को और 8 जनवरी को आपका एग्जाम होने वाला है, दो चरणों में आपका होगा, तो आपको इनमें से ही कोई एक डेट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। परीक्षा केंद्र कहाँ है, परीक्षा का कोड कहाँ पर है और इसका जो नाम व पता कहाँ पर है, किस एड्रेस पर होने वाला है, उसकी जानकारी आपको यहाँ दी गई है। परीक्षा प्रारंभ होने के एक घंटे पहले तक आपको प्रवेश की अनुमति होगी और एक घंटे पूर्व अगर आप यहाँ पर जो है अगर एंट्री नहीं करते हैं उसके बाद आपका जो गेट है वो बंद कर दिया जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स परीक्षा प्रारंभ होने के नियत समय से डेढ़ घंटा पहले आप जरूर पहुंच जावें और उसके बाद अपने डॉक्यूमेंट्स को और अपने जो वेरीफाई वेरिफिकेशन है उसको आप कंप्लीट करें। इसके बाद आपसे कहा गया है फ्रेंड्स परीक्षा के दिन आपको फ्रेंड्स ई एडमिट कार्ड, जो आपका एडमिट कार्ड है ये आपको लेके जाना है, आपकी नवीनतम रंगीन फोटो आपको लेके जानी है, नीले रंग की स्याही का जो पेन है वो आपको लेके जाना है और कोई भी फोटो आईडी प्रूफ आप लेके जा सकते हैं अपने एग्जाम सेंटर पर। तो ये फ्रेंड्स आपका जो एडमिट कार्ड है वो है जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। डाउनलोड आपका स्टार्ट ये हो गया है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर मान लीजिए आपको यहाँ पर प्रॉब्लम आती है यहाँ से डाउनलोड करने में, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो राजस्थान सिंगल साइन इन का एसएसओ पोर्टल है यहाँ से भी आप जो है लॉगिन कर सकते हैं। आपको फ्रेंड्स आपका जो पासवर्ड है, आपकी जो एसएसओ आईडी है वो आपको यहाँ पर देनी है और उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो साइट है उसमें थोड़ा सा एरर चल रहा है, आपको थोड़ा सा वेट करना होगा और जैसे ही साइट का एरर यहाँ पर सही होगा तो आप एसएसओ के माध्यम से भी आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे। दोबारा से मैंने यहाँ पर आपके सामने ये ओपन कर दिया है। आपको बस यहाँ पर थोड़ा सा वेट ज़रूर करना होगा क्योंकि स्टार्टिंग है तो आपको साइट में थोड़ा सा इशू आ सकता है। आपको रिक्रूटमेंट पोर्टल का एक ऑप्शन मिलता है जहां से आप अप्लाई करते हैं। इसके बाद आपको गेट एडमिट कार्ड का एक लिंक मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर देखिए common graduate eligibility test graduate level का जो आपको यहाँ पर गेट एडमिट कार्ड का लिंक है वो आपको मिल जाएगा। आप यहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने फ्रेंड्स आपको सारी प्रोसेस बता दी है कैसे अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी की जानकारी आप Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर लीजिए। अगर आपको हमारी ये अपडेट पसंद आई है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.